Hello friends, welcome to our channel secret shot. आज के इस वीडियो में मैं आपको Veet hair removal cream for men के बारे में रिव्यू बताने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यह है Veet hair removal cream for men का बॉक्स। तो इस बॉक्स पर सारे इंस्ट्रक्शंस दिए हुए हैं कि यह क्रीम क्या है, कैसे लगानी है। तो आप इस इंस्ट्रक्शंस को ज़रूर पढ़ कर लीजिए। तो चलिए अब मैं इसे खोलकर दिखाता हूँ। तो इस बॉक्स के अंदर है एक वीट हेयर रिमूवल क्रीम का ट्यूब और एक स्पेचुला। तो चलिए अब मैं आपको इस क्रीम को मेरे अनवांटेड हेरी पार्ट पर लगाकर दिखाता हूँ। आपको बस थोड़ा सा ही क्रीम लेना है और आपके अनवांटेड हेरी पार्ट पर लगाना है। आपको सिर्फ इस क्रीम को धीरे धीरे आपके अनवांटेड हेरी पार्ट पर फैलाना है, बिल्कुल भी रगड़ना नहीं है क्रीम आपको आपके अनवांटेड हेरी पार्ट पर। आप देख सकते हो मैं किस प्रकार से ये क्रीम मेरे अनवांटेड हेरी पार्ट पर लगा रहा हूँ। आपको ये क्रीम सिर्फ तीन मिनट के लिए ही लगा कर रखनी है और उसके बाद स्पेचुला के मदद से इस क्रीम को हटा देना है और उसके बाद पानी की मदद से आपको आपकी स्किन धोनी है। अगर तीन मिनट ये क्रीम लगाने के बाद आपके बाल ठीक से हट नहीं पा रहे हैं तो आप मैक्सिमम इस क्रीम को छः मिनट के लिए लगा कर रख सकते हो, लेकिन उससे ज़्यादा आपको बिल्कुल भी ये क्रीम लगा कर नहीं रखनी है। तो फ्रेंड्स, अब ये क्रीम लगाकर छः मिनट हो चुके हैं। तो अब मैं इस क्रीम को स्पेचुला की मदद से हटा देता हूँ। आप देख सकते हो मेरे अनवांटेड हेयर कैसे इस क्रीम के साथ निकल कर आ रहे हैं और साथ में ही मेरी स्किन कितनी गोरी और मुलायम बन चुकी है। क्रीम को लगाने के लिए और निकालने के लिए आपको स्पेचुला ही इस्तेमाल करना है। उंगलियों की मदद से आपको बिल्कुल भी ये क्रीम नहीं लगानी है और नहीं हटानी है। शुरू में आप थोड़ी सी ही क्रीम आपके स्किन को लगाकर चेक कर लीजिए कि अगर आपको इसका साइड इफ़ेक्ट या रिएक्शन होती है या नहीं। अगर आपको किसी भी तरह की रिएक्शन नहीं हो रही है तो आप ज़रूर इस क्रीम का प्रयोग कर सकते हो। तो अब मेरे सारे बाल हट चुके हैं। तो अब मैं आपको इसे पानी की मदद से धोकर दिखाता हूँ।
तो अब मैंने पानी की मदद से मेरी स्किन धो ली है। तो आप देख सकते हो दोस्तों, मेरी स्किन कितनी गोरी और मुलायम बन चुकी है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो ज़रूर इसे लाइक और अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पर शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।